हलो दोस्तों वेलकम टू माई चैनल देखिए आज मैं हम लोग जो है बत्वे की डाल बनाएंगे बत्वे की डाल बनाने के हरी डाल बत्वे की बनाएंगे और उसके लिए मैंने इसको हम लोग सकपैता भी बोलते हैं तो सकपैता इसके लिए मैंने हरी डाल लिये और मैंने द बथवे को और दाल को कुकर में डाल दोंगी बथवे को दाल को कुकर में डाल दिया है यह जाड़े की सब्जी है क्योंकि यह सर्दियों में ही बथवा आता है बथवा सर्दियों में ही आता है तो इसको बथवे की दाल बनाने के लिए से मैंने थोड़ा सा आटा लिया है आटा इसमें एसे लेकर के और इसको भिलकुल आठ से ऐसे मिला ज़ेते हैं उससे हमारा दाल और साल भीम और अठ्छे से मिल जाता है और स्वाद अनुसार नमक, स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी अद्रक, इसको डाल करके मैं गैस पे 20 मिनिट के लिए चढ़ा दूँगे, 20 मिनिट यह खुब अच्छे से पक जाएगी डाल, देखे, मैंने दाल गैस पे चढ़ा दिये, और अब 20 मिनिट तक हमारे यह दाल पकेगी, इसमें 5-6 प्रेशर आएगी और इसको मैं धीमी कर दूँगी आज, और धीमी आज में यह पकेगी 10 मिनिट तक, फिर 20 मिनिट में हमारी दाल तयार हो गईगी, देखे, हमारी दाल 20 मिन अब मैं इसमें चौका लगाऊंगी, देखे, चौका लगाने के लिए मैंने इधर कड़ाई चाहा दिये, उसमें थोड़ा देशी घी डाला है, देशी घी का चौका बहुत बढ़िया बनता है, हां किंगे अब मैंने फिर 20 मिना, मैंने इसमें बढ़वा नाला है, भी देखें वेल्धा द्वकषा गगारों हुगाइक टैर आएड़ा, रहा हुगा, जालों Ū्ला हुगा हूगा rapping देखिए हमारा लैसून हो गया अब इसमें मैं अध्रग डालूँगी अध्रग, मिल्च, लाल मिल्च, सुखी और हींग, फड़ी सी हींग और मैंने इसमें दाल को तौका बनके तयार हो गए कितनी अच्छी मेरी दाल बनके तयार हो गई, सर्व करने के लिए पसंद आई हो तो हमारे चानल को लाइक और सस्क्राइब करिएगा थैंक यूँ झाल झाल झाल